नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका शेफ Sanjay singhania। आज आपके लिए हूं bajar jaise tandoori chicken leg बाज़ार में कैसे बनाते हैं ये रेसिपी आप जब देखेंगे ना तो आपको बाज़ार से मंगाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। तो दोस्तों एक से आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आपको वीडियो पसंद है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें और दोस्तों में ज़रूर शेयर करें ताकि सभी लोग घर में आराम से बनाएं और इन्जॉय करें। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते बिना देर करते हुए, ये हमारे चिकन थाई है, यानी कि लेग भी है इसमें और थाई भी है। तो आपने चिकन को इस तरह से काट लेना है। तो देख सकते हैं इससे क्या होता है कि हमारा जो नमक और मिर्च मसाले होते हैं ना, अच्छे से अंदर एब्जॉर्ब हो जाता है। तो इस तरीके से कट करके सबसे पहले इसको फर्स्ट मैरिनेशन करेंगे। तो इस तरह से रखें आप। सबसे पहले इसे हम डालेंगे नमक स्वाद अनुसार। तो नमक तो आप सभी पता है, आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं। तो ये हमारा लहसुन अदरक हरी मिर्च का पेस्ट है। तो दोस्तों ये हरी मिर्च का पेस्ट हमने अलग से भी बना के रखे हैं, ये बहुत ज़रूरी है यूज करना, तभी आपका बढ़िया सा टेस्ट आएगा। अब इसमें हम डालेंगे वाइट सॉल्ट। उसके बाद इसमें डालेंगे ना देगी मिर्च। ये एम डी एच की देगी मिर्च है। इससे क्या होता है, हमारे जो चिकन को ना थोड़ा सा कलर रेड जैसे होता है, जैसे हमारे बाज़ार में होते हैं। और इनको डालने के बाद अच्छे से थोड़ा सा मसल हाथ से अंदर रगड़ देंगे ताकि अंदर अच्छे से चला जाए। तो देख सकते हैं हमने कितने अच्छे से कर रहे हैं चिकन को। तो हमें थोड़ा सा नमक जब भी आपको कम लगे कि यहाँ पे कम लग रहा था आप उसमें डाल सकते हैं। उसके बाद इसमें हम डालेंगे लेमन जूस। अब ये हमारे दो पीस हैं तो हमारे एक लेमन इसमें आराम से लग जाएगा। आप एक से डेढ़ डाल सकते हैं, इससे कम नहीं। तो आपको हर एक चीज़ बहुत ध्यान से डालना है ताकि स्वाद बिल्कुल ना परफेक्ट आए। तो इस तरीके से इसको हम कम से कम दो घंटे या एक घंटे जितना इसको आप रखेंगे उतना ये जूसी और अंदर से बिल्कुल सॉफ्टनेस बनेगा। ये हमारा मस्टर्ड ऑयल है। अपने मस्टर्ड ऑयल का थोड़ा सा कच्चापन निकालना है। ये हमारा तीन चम्मच हैंकड़ दही है। तीन चम्मच में हमने हैंकड़ दही डालना है। हैंकड़ दही डालने के बाद इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा जिंजर गार्लिक का पेस्ट, यानी कि लहसुन अदरक का पेस्ट। इसमें हम डेढ़ चम्मच डालेंगे। देख सकते हैं हमारा ये डेढ़ चम्मच है। उसके बाद इसमें डालेंगे हरी मिर्च का पेस्ट। ये हमारी रोस्टेड कसूरी मेथी है पिंच, इसको डालना ही डालना आपने। उसके बाद डालेंगे नमक स्वाद अनुसार। अब इसमें डालेंगे लाल मिर्च पाउडर। ये हमारा है गरम मसाला पाउडर।
टीस्पून। ये हमारा धनिया पाउडर एक चम्मच, थोड़ा सा डालें इसमें जीरा पाउडर। अब डालेंगे थोड़ा सा पिंच किचन किंग। ये हमारा जीरा पाउडर ये भी है, थोड़ा सा और ऐड कर दिया हमने। उसके बाद डालेंगे काला नमक। तो दोस्तों हर एक रेसिपी आपने सब कुछ टच मारना है तभी आपका बाहर का टेस्ट आएगा, वरना नहीं आएगा। इसके बाद इसमें डालेंगे चाट मसाला। ये हमारा चाट मसाला है पिंच। उसके बाद इसमें हम ऐड करेंगे सरसों का तेल जो हमने गरम किया था। देख सकते हैं हमारे गरम हो चुका है और इसको गरम गरम ही आपने मसलना है। ये थोड़ा डालेंगे बेसन। बेसन हमारा डेढ़ चम्मच है, भुना हुआ है बेसन। उसके बाद डाल दिया हमने कलर और ये हमारी है देगी मिर्च। तो इन दोनों कॉम्बिनेशन बहुत बढ़िया होता है कलर के लिए। अब इसको गरम आप, क्योंकि तेल हमारा गरम है तो आप बहुत ध्यान से थोड़ा सा मिक्स करेंगे। तो इस तरीके से आपने मसाले को जितना अच्छा मिक्स करेंगे उतना ही अच्छा होगा। इसके बाद इसमें हम डालेंगे लेमन जूस, डेढ़ लेमन इसमें हम ऐड करेंगे। देख सकते हैं ये हमारा लेमन है। अगर आपके लेमन बीज इसमें गिर गए कोई बात नहीं, आप निकाल नहीं, नहीं निकालना है तो कोई बात चलेगा। तो ये हमारा लेमन जूस हमने बाहर निकाल के रखा हुआ था। तो देख सकते हैं हम बीज उसके निकाल के रख अलग कर देते हैं, वैसे से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अब इसके बाद जो हमने चिकन को मैरिनेट करके रखा हुआ था ना, वो इसमें ऐड करेंगे। ये देख सकते हैं हमारा चिकन को। और इसमें भी आपने क्या करना है कि चिकन के जो हमने कट लगाए इसके अंदर भी मसाले को डालना है, तभी अच्छा और बहुत बढ़िया बनता है ये। तो इस तरीके से हमने दोनों पीस को मैं अंदर डिप करके मसाले में, और इसको हम ना कम से कम चार घंटे के लिए रख देंगे और इसको चार घंटे बाद हम इसको फिर तंदूर में लगाएंगे। तो देख सकते हैं हम चिकन के अंदर मसाले किस तरह से कर रहे हैं। तो आप बिल्कुल ना जल्दबाजी करें, आप बिल्कुल यही फॉलो करें। जल्दबाजी करने से चीज़ अच्छी नहीं बनती है। तो अभी हमारे अच्छे से मसाला हो गए हैं। तो देख रहे हैं ये हमारी तंदूर की सीख है, यानी कि होममेड तंदूर जो होता है घर पे। अब इसमें लगाएंगे प्याज, शिमला मिर्च इसलिए लगाते हैं ताकि जो आपका चिकन है ना आगे पीछे नहीं होगा, हिलाने में थोड़ा आसान होता है, इसलिए ये ओनियन और शिमला मिर्च लगाते हैं। तो आप इसको लगाना बिल्कुल ना भूलें, नहीं आपका चिकन घूमेगा नहीं चारों तरफ। ये देख सकते हैं कितने अच्छे से हम इसको फंसा रहे हैं ताकि बाद में हमें दिक्कत ना हो।
तो ये हमारा तंदूरी चिकन मतलब सीख में अब रेडी हो चुका है। अब इसको हम लगाएंगे तंदूर में। तो तंदूर हम उधर जला के गरम कर दिया है, होममेड तंदूर। तो देख सकते हैं ये हमारा तंदूर है होममेड, नीचे कोयला है, इसको बोलते हैं बारबेक्यू। तो इस तरीके से उसमें हमारा जो एक चिकन और साथ में पक रहा है, ये हमारा मलाई चिकन लेग है। तो इसकी भी रेसिपी मैं अपलोड करूँगा। तो ये हमारा तंदूरी चिकन देख रहे हैं कितना अच्छे से पक रहा है। इसके बीच में आपने जब बन जाए आधा, आपने ऑयल लगाना है ताकि अंदर से भी जूसी रहे। तो ये हमारा तंदूरी चिकन इसमें ऑयल लगा दिया था, तो ये अब लग बन बनकर रेडी हो गया है। तो इस तरीके से आपने चॉपिंग बोर्ड पे निकाल लेना है। तो निकालने के बाद देखो कितने आराम से निकालना है आपने, हाथ में लगे ना आपको। अब इसकी हम करेंगे प्लेटिंग। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसे लगी है, तो प्लीज़ अगर मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें और दोस्तों में ज़रूर शेयर करें। फिर मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।